दिल को कमजोर करने में बैट कॉलेस्टरॉल की बड़ी भूमिका होती है। इसके साथ ही लहसुन इम्मिनिटी भी बूस्ट करता है। ये लहसुन की खुराक शामिल कर सकते हैं। ताजा लहसुन को भोजन में कच्चा या पका कर खाया जा सकता है। लहसुन पौडर को सलाद, सूप और इस्टू में चिड़का जा सकता है। लहसुन की खुराक, कैपसूल, टेबलेट ये तरल रूप में उपलब्ध है। लहसुन के अन्य लाब क्या हैं ये भी जान लेते हैं। जिन लोगों को हाई बलड प्रेशर की शिकायत हैं, उन्हें लहसुन का सेवन करना चाहिए। लहसुन रक्त वाहिकाओं को अराम देने और रक्त प्रवा को बहतर बनाने में मददगार हैं, जिससे बलड प्रेशर कम होता है। एंटी बायोटिक, एंटी वारल और एंटी फंगल गुण होते हैं, जो इस संक्रमन से लड़ने में मदद करते हैं, ये सर्दी फ्लू और अन्नी संक्रमनों को रोकने का उनका इलाज करने में मददगार हैं। बीमारियों से बचाओ के लिए रोक प्रती रोधक शम्ता का मजबूत होना जरूरी है। लहसुन प्रती रक्षा परणानी को मजबूत करने में मदद करता है, ये शरीर को संक्रमन से लड़ने में मदद कर सकता है और बीमारियों को भी रोकता है। तो लहसुन हमारी बाड लेकिन लहसुन खाने से पहले डॉक्टर से एक बार सलह जरूर कर ले वो आपके लिए अच्छा रहेगा तो उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को जाधा से जाधा लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें कॉमेंट करें और बैल आइकन का प